कि यह वर वाचिंग एश्टी रेक्स विल्कम बैक टो दे चैनल कैसे हैं आप से ठीक ठाक हैं उमीद करता हूं अच्छे होंगे खेर करिया से होंगे इंच्वाय कर रहे होंगे आज का पूरा दिन ही कालबन हमारा जो है वह बजट डिसकेशन पर निकलेगा क्योंकि बहुत सा ज़्यदा बादी है दस गुना ज़्यदा बड़ा मुल्क है और एकॉनमी तो छे साथ सो गुना बड़ी है तो काहे का कंपारेजन लेकिन करते हैं फिर भी शोग पूरा करते हैं करने दें मैं हमेशा यह कहता हूं कि सीखना चाहिए सीखें फूट स्टेप फॉलो करें आपके लिए तो बगायदा रस्ता बनावाया पॉलिस बनीवी है कि यह पॉलिस फॉलो करके आप इंडिया कितना तरकी कर सकते हैं लेकिन सीखें कौन तो वीडियो का टाइटल है बजट में फ 200 रुपे किलो जा रहा है मुर्गी 800 रुपे किलो जा रही है दूद 210 रुपे किलो है आपने देखा ही होगा नियूस में भी तो दरा देखते हैं और फिर अपने हुक्मरानों से सवाल करते हैं आईए शुरू करते हैं 3,2,1,1,2 हलो फ्रेंट्स जैहिन हिंदुस्तान स्पेशल में आपका स्वाग्द दोस्तो केंद्रिय बजट 2023 में वित मंतरी निर्मला सीता रमन ने कई बड़े ऐलान किये परधान मंतरी गरीब कलियान अन योजना को एक साल तक बढ़ा दिया गया है इसका मतलब है कि अब गरीब पर इसका मतलब यह है कि इस योजना को साथ बार बढ़ाया जा चुका है वहीं अब इसे एक फरवरी 2023 से एक साल के लिए और बढ़ा दिया गया है दूसरे तब पाकिस्तान में लोग आटे के लिए तरस रहे हैं और पाकिस्तानी सरकार उनके लिए कुछ भी नहीं कर पारी बल तो चलिए दोस्तों आज कैसे वीडियो की तरफ करते हैं तो गरीब मरनें फ्री फूड ग्रेंट स्कीम चल रही थी लेकिन अब इंडियन गोर्मिन्ट ने इस बजट में दो लाख क्रोड रपिया एलोकेट करते हुए उसे एक साल के लिए पाकिस्तान की पबलिक से बात कर रहे हैं पैसों का भी आटा नहीं मिल रहा आखिर क्या वज़ा है हम भी अपने अपने अग्री कल्चर कंट्री कहते रहे हैं और अब भी यही कहते हैं कि पाकिसान एक अग्री कल्चर कंट्री है लेकिन हम यहां पर फूड क्यों नहीं पर रवाइड कर रहे इंडिया इंड पर पूड कराइसिस जाल रहे हैं बाइस से पचीस क्रोड की पब्लीक है हम फूड पूरा नहीं कार पारे और वहां पर फ्री फूड दिया जा रहे हैं जी सबसे जो बड़ी कमजोरी है पाकिस्तान की वह है पॉलिटिकल इस्टेबिलिटी है ठीक है अगर आपकी जो भी गौ इंडिया की आप बात करें इंडिया के जीडिपी युके के साथ मिल रही है ठीक है इंडिया की आप देखने और एजुके से टेकनोलोजी देख लें अब एपल स्टोर्स वगारा सारा कुछ वहीं पर ठीक है और आप देखें वहां पानी का नजाम भी अच्छा है ठीक है यह वहां पर यह हंकामी सूर्थ हार के लिए उन्होंने डैम्स हर चीज़ बना के रिखी है आपके पास वही डैम्स है ठीक है आपने फंडर रेज किया उसका पुई पता निकांगया कालाबाद देखें उस पर आपकी सियास्त दी आपकी जितने भी डैम्स और जो भी पान पास यह उन्होंने जब यूके वाले गये मतलगे जब वरसकीर था तो उन्हों जी तो जो गोरे थे ना वेसिकिन उन्होंने गोरों का अपना मेंट्र तब भी रखा उनकी पॉलसी अपनाते रहें ठीक है जो पाकिस्तानी थे यह ज़रा माशाला मुस्लिम टाइब बनते थ ज़्यादा ठीक है इन्होंने क्या किया है इन्होंने का जी हम वह इंका अपसंदी यह इसलाम मना है नौली था नहीं जना भी मना वीडियो भी वह वही मौली साहब आजकर पड़े बैनर्स बने हुए है टाच उमबाइल है सारा कुछ है उसमें अच्छा वह बाई कहने का म में हम किसी की तरकी बरदाश नहीं कर सकते हैं मसला यह हम जब कंपैरजन करते हैं आप स्टैटिसिक्स देख लिए इंडिया हमसे बहुत ऊपर है आप छोटी कंट्री ओ आपका उपर जाना ज्यादा इसी था इंडिया बहुत बड़ी कंट्री है ठीक है यही बात है कि उन्हें कैसे अपनी पबली को बदला उन्होंने कैसे अपने सिस्टम को चीशन से उनकी वाम तो एजुकेटिड है ठीक है और वह इतनी इंतहाब संदनी है वह एक वह सैकलर निजम है अगर कोई बंदा गल्द कर देता है ठीक है उसको जी मार दो कतल कर दो ठीक है जिस बात देखें जी सवाल का जवाब शुयब भाई ने भी दिया और जो इंट्रवी दे रहे थे उन्होंने भी दे दिया बात यह है कि इंडिया जो है इतना जो आज हम देख रहे हैं कि इतना बूम आया हुए और एक जो है ना तरकी हो रही है रोकेट की स्पीड से और यूके को भी पच्छाड दिया मतलब यूके के लिए जादा शुर्मिंदगी की बात है कि उन्होंने यहां पर 200 साल हकूमत की थी और आज वो इंडियन जो है वो उनके एकानमी में भी उपर और वहां पर प्राइम मिनिस्टर भी इंडियन तो यह बात होती है कि किसी को अपनी तरकी से जो है ना उसकी उकात पर लेके आना यह होता है में तरीका अब बात करते हैं हम इन्होंने बात की कि हम कट्रें तो कट्छे निकली थी पाकिस्तान इंडिया की संताली में लेकिन मौर और लेस हलात भी एक जैसे थे यह ब्रिटिस जो है वो सब कुछ खाली कर गये थे तो और अभी भी कुछ हमारी हालात बेतर नहीं है जबके वहां पर जो है ना जो छोटे-बोटे उनके प्राब्लम्स थे हमने देखा के नौर्थीस्ट को एनेक्स किस तरह से 1970 में आके एनेक्स हुए तो यह सब भी होतारा बॉर्डर इंकलेफी उनके जो बंगलेदेश के साथ है वो भी सही हो गए और बहुत सारे मामलात उनके बेहतर हुए ना सिर्फ बॉर्डर को लेके बलके एकॉनमी को भी लेके और अब आप देखें कि वह इतना बड़ा मुल्क है और वहां पर कई शहर ऐसे हैं जिनके हम पूरी लिस्ट पेश कर सकते हैं जो तरकी आफ़ता श जो है ना जिनको वो फ्री राशन हर महीने देंगे तो मेरे ख्याल में हमारी अवाम को सुनना चाहिए यह बंदा थोड़ा मुझे एजुकेट लाग रहा था जरा दिमाग इसका भी खुला हुआ था कि यह ऐसी बाते कर रहा था कि हम पीछे इसलिए रहागे क्योंकि हमने म कि भी वह भी हराम है और वह ऐसे और वह व आप मुलवी स्टिवी पर बैठके बैयान रहे होते हैं our awake का सु क्foundy सकी अपनी केसूवीनियंस के लिए हर चीज हलाल भी हो जाती है और अपनी कन्वीनियूस को देखनी हर चीज हराम भी हो जाती है और हमारे अवाम को य रहेगा नहीं, बात सिरफ इतनी सी है, समझने वाले समझ गए होंगे, मिलते हैं नेक्ट वीडियो में अपना ख्याल रखिएगा, see you guys